सो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे भी IRCTC ने अपने जो क्वार्टर टू के नंबर वो डिस्क्लोज की है। साथ में आप लोग देखो कंपनी ने डिविडेंड की भी अनाउंसमेंट की है। तो डिविडेंड क्या है, अनाउंसमेंट क्या कुछ और होते हुए नजर आई है, रिजल्ट्स का कैसा असर कल के दिन स्टॉक के ऊपर रहेगा, तो चलिए फटाफट से देखते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे हम डिस्कस करेंगे इसके स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को लेकर। ऑल फिगर इन रुपीज लाख में दे रखी है, लेकिन मैं आपको एक करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊंगा। यहाँ पर क्वार्टर एंडेड और ये आपको हाफ ईयर एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अगर बात करें टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू आप जिसको बोलोगे, तो अब की बार जो टोटल इनकम है, टोटल रिवेन्यू हमें देखने को मिला है इस क्वार्टर के दौरान, वो क्या है एक हज़ार बयालीस करोड़ अड़तीस लाख का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या था एक हज़ार चालीस करोड़ निन्यानवे लाख का। तो प्रीवियस क्वार्टर से इनकम में क्या है, जंप है, काफ़ी अच्छी बात है। और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में क्या था, लगभग आठ सौ इकतीस करोड़ उनासी लाख का, तो वहाँ से भी इनकम में जंप है। तो इनकम ओवरऑल काफ़ी अच्छी हुई है। हाफ ईयर बेसिस पर भी आप लोग देखोगे इनकम में जंप है। उसके बाद एक्सपेंस यानी जो टोटल खर्चे रहे हैं भाई, अब की बार टोटल एक्सपेंसेस क्या है, लगभग यहाँ पर देखोगे टोटल एक्सपेंस जो देखने को मिले हैं भाई इस क्वार्टर के दौरान वो है छः सौ सैंतालीस करोड़ के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में छः सौ छिहत्तर करोड़ के और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में पाँच सौ चौबीस करोड़ के। तो quarter on quarter basis expense टूटे हैं, बट प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से एक्सपेंसेस में बढ़ोतरी है। और अब की बार जो रिवेन्यू है उसके एक्सपेंस तो कहीं ज़्यादा है, इसका मतलब कंपनी ने फिर प्रॉफिट बनाया है। कितना प्रॉफिट बनाया चलिए देखते भी। Net profit for the period अगर बात करें या फिर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, तो यहाँ पर देख सकते भी जो हमें देखने को मिल रहा है लगभग दो सौ चौरानवे करोड़ सड़सठ लाख। प्रीवियस में क्या था लगभग दो सौ, दो सौ इकत, दो सौ बत्तीस करोड़ इक्कीस लाख का, तो प्रीवियस क्वार्टर से प्रॉफिट में जंप है। और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में क्या था दो सौ छब्बीस करोड़, तो वहाँ से भी आप लोग देखोगे प्रॉफिट में जंप है। तो काफ़ी शानदार प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट किया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस और half year basis, year on year basis पर भी, ठीक है। उसके बाद ईपीएस की बात करें अर्निंग पर शेयर, तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी लगभग तीन रुपये अड़सठ पैसे रहे अभी इस क्वार्टर के दौरान, प्रीवियस में दो रुपये नब्बे और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में दो बयासी। अगर बात करें अनाउंसमेंट की, तो चलिए भी आपको दिखाते भी क्या कुछ अनाउंसमेंट हुआ है। वैसे वीडियो को पॉज करके जो नोट्स हैं अभी इन्हें आप लोग भी डिटेल में पढ़ लेना। तो चलिए आपको दिखा देते भी आखिरकार क्या कुछ अनाउंसमेंट हुआ है इस रिजल्ट के चलते। डिविडेंड की अनाउंसमेंट हुई है। डिविडेंड की बात करें तो यहाँ पर देखो भी लगभग जो कंपनी ने डिविडेंड की अनाउंसमेंट की है दो रुपये पचास पैसे पर इक्विटी शेयर से ये कंपनी की तरफ से अनाउंसमेंट होते हुए नजर आई है आज के इस बोर्ड मीटिंग के दौरान। तो ये अपडेट्स अभी और कुछ भी अपडेट जो अपडेट्स वो आते हुए नजर नहीं आई है। जैसे ही डिविडेंड की डेट आएगी वो भी आपके साथ जरूर साझा करेंगे। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी and thank you for watching the video.